आज हम मॉडल क्वेश्चन पेपर 2022 Mathematics का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सॉल्यूशन लेकर आए हैं और बारी बारी से क्वेश्चन हम एक से लेकर पचास क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं और इसमें हम लोग को देखना है कि हम लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। चलिए तो हम चलते हैं एक नंबर सवाल से। एक नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सी सबसे छोटी संयुक्त संख्या है? तो इसमें ऑप्शन है एक, तीन, चार और दो। तो सबसे पहले हमको समझना है कि संयुक्त संख्या कहते किसे हैं, तभी हम चारों ऑप्शन में कोई सही ऑप्शन को पकड़ पाएंगे। तो संयुक्त संख्या का दूसरा नाम है भाज्य संख्या, और भाज्य संख्या या संयुक्त संख्या का अंग्रेजी कंपोजिट नंबर होता है। तो संयुक्त संख्या इसमें चुनने के लिए कहता है, तो संयुक्त संख्या वो संख्या होती है जिसका दो से अधिक फैक्टर होता है, दो से अधिक डिवाइजर होता है, दो से अधिक गुणनखंड होता है। और सबसे छोटी अगर संयुक्त संख्या को अगर हम चुनना चाहेंगे तो इसमें एक, तीन, चार, दो, तो एक का फैक्टर तो एक ही होता है, केवल ओनली वन, दो का फैक्टर एक और दो, तीन का फैक्टर एक और तीन, जबकि चार का फैक्टर एक, दो और चार होता है। यानी संयुक्त संख्या वो संख्या होती है जिसका दो से अधिक भाजक होना चाहिए। तो दो से अधिक भाजक हमारा चार हो रहा है और चार ही एक ऐसी संख्या है जो सबसे छोटी संयुक्त संख्या या भाज्य संख्या होती है, यानी सही आंसर हमारा चार होगा। अब दूसरे सवाल की ओर चलते हैं हम। <clears throat> पाई कौन सी संख्या है? पाई कौन सी संख्या है? तो पाई सबसे पहले एक बात है कि पाई एक ग्रीक लेटर है, ग्रीक अक्षर है, और पाई के लिए सही ऑप्शन हमको चुनना है कि पाई एक अपरिमेय संख्या है क्या, क्या एक परिमेय संख्या है क्या, क्या एक पूर्णांक संख्या है, या इनमें से कोई नहीं। तो पाई का जो दशमलव रूप हम लोग जानते हैं कि पाई का थ्री दशमलव one four one five nine dot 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 dot, यानी पाई में का जो वैल्यू है वह दशमलव फॉर्म में जब आता है तो कहीं ये ना तो टर्मिनेट होता है ना तो कहीं रिपीटिंग होता है। तो ये non terminating non recurring decimal expansion है, यानी इसको पाई का जो दशमलव रूप आता है, दशमलव रूप वो क्या आता है, अशांत अनावर्ती दशमलव है।
अशांत अनावर्ती दशमलव प्रसार जो है वह एक अपरिमेय संख्या को प्रदर्शित करता है। तो पाई एक अपरिमेय संख्या होगी। क्यों होगी? क्योंकि इसका जो दशमलव रूप है ना तो कहीं ये रिपीट होता है ना तो कहीं टर्मिनेट होता है, यानी दशमलव के बाद कोई भी स्थान तक ये पूरी तरह से विभाजित होकर समाप्त नहीं हो पाती, यानी non terminating non recurring dash decimal है ये अशांत अनावर्ती दशमलव प्रसार, इसलिए पाई को हम एक अपरिमेय संख्या कहेंगे। तीसरा नंबर सवाल है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है? तो निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, इसका ऑप्शन हम लोग चार देखते हैं कि आखिर अपरिमेय संख्या क्या, तीन बटे बारह अंडर रूट दो by ten under root seven by seven under root D under root two into under root two. तो इस चार में से हमको अपरिमेय संख्या को चुनना है कौन। अपरिमेय संख्या को तभी समझ सकते हैं कि किसी भी नंबर पर अगर रूट रिमूव नहीं हो रहा है, रूट नहीं हट रहा है, वही अपरिमेय संख्या होगी। तो सबसे पहले हम लोग इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं कि आखिर इसमें कौन तीन बटे बारह है, तो इसको हम पहले काटते हैं, तीन कहीं तीन, तीन चौक बारह, यानी अंदर रूट के अंदर क्या एक बटे फोर, तो एक का वर्गमूल एक, चार का वर्गमूल दो, इस पर रूट हट गया, ये तो अपरिमेय संख्या हो नहीं सकती है। अब इसको देखते हैं, दो कहीं दो, दो पच्चे दस, तो इसमें रूट के अंदर क्या है? वन बाय फाइव, तो एक का वर्गमूल एक, रूट, अब पाँच का वर्गमूल तो निकल नहीं सकता क्योंकि पाँच जो है यानी फाइव जो है ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, ये रूट के अंदर रह जाएगा, इस पर से रूट नहीं हटा है यानी रिमूव नहीं हुआ है। अगला ऑप्शन भी देख लेते हैं, सेवन से हम सेवन भाग डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट वन आएगा और वन का स्क्वायर रूट वन, इस पर से रूट भी रिमूव हो गया, हट गया। Root two into root two यानी रूट फोर, और रूट फोर का स्क्वायर रूट दो होता है, तो इस पर भी रूट रिमूव हो गया, इस पर भी रूट नहीं है, इस पर भी रूट नहीं है, इस पर भी रूट नहीं है, लेकिन रूट इस पर रह गया, तो जिस पर रूट बिल्कुल रह गया वो रिमूव नहीं हुआ वही अपरिमेय संख्या होगी। यानी इस प्रश्न में आंसर सही बी नंबर यानी बी जो है ये बिल्कुल यही सही होगा, यानी वन बटे अंडर रूट फाइव यानी अपरिमेय संख्या यही होगी, क्योंकि इस पर से रूट रिमूव हुआ नहीं। जिस पर से रूट रिमूव नहीं हो वह समझ लेना चाहिए कि अपरिमेय संख्या है। इस पर से रूट रिमूव हो गया, हट गया, इस पर से रूट भी हट गया, इस पर से भी रूट हट गया, इस पर रूट बिल्कुल मौजूद अभी तक है, यानी ये अपरिमेय संख्या होगी। चलिए अब हम लोग अगले सवाल की ओर चलते हैं कि दो संख्याओं के लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक बराबर है तो संख्याएँ कैसी होगी। दो संख्याओं के लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक बराबर है तो संख्याएँ कैसी होगी।
तो अब ये हमको देखना है कि इसमें कौन ऐसी संख्या होगी, क्या अभाज्य संख्या लेनी पड़ेगी दो संख्याएँ, क्या वह दोनों संख्याएँ बराबर होगी या सह अभाज्य संख्याएँ होगी या संयुक्त संख्याएँ होगी। तो इसमें से अगर हम कोई दो अभाज्य संख्या अगर मान लेते लेते हैं टू और फाइव, इसका एलसीएम क्या होगा, टेन होगा, और इसका एचसीएफ क्या हो सकता है, इसका एचसीएफ वन होगा। यानी कि इस प्रश्न में कह रहा है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक समावर्ती तथा महत्तम समावर्तक बराबर होना चाहिए। ये तो लघुत्तम समावर्तक यहाँ टेन आया है, यहाँ वन आया, ये तो दोनों बराबर आपस में नहीं है। इसका मतलब अभाज्य संख्या लेने के बाद हमारा प्रश्न के अनुसार ये कंडीशन संतुष्ट नहीं कर रहा है, तो एक नंबर तो होगा ही नहीं। दूसरा नंबर है बराबर, यानी कोई दस दो संख्या अगर हम बराबर लेते हैं तो उसका क्या लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक बराबर होता है, वो भी देख करके देखते हैं। अगर कोई संख्या मान लीजिए हम एट लेते हैं और एट, या कोई भी नंबर आप ले सकते हैं सिक्स या सिक्स या ट्वेल्व या ट्वेल्व या टेन या टेन, दो नंबर कोई बराबर होनी चाहिए। ये दोनों का यदि हम एलसीएम निकालते हैं, आठ और आठ का तो एलसीएम आठ आएगा, और यदि ये दोनों का हम एचसीएफ निकालते हैं तो एचसीएफ भी आठ आता है। तो ये लग रहा है हमारे प्रश्न के अनुसार ये कंडीशन बिल्कुल संतुष्ट कर रहा है कि दो संख्याओं के लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक बराबर है, तो संख्याएं कैसी होगी, तो संख्याएं बराबर होगी, यानी आंसर मेरा बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अब हम अगले सवाल की ओर चलते हैं, पाँच नंबर के सवाल। अब यहाँ पर है क्या, जीरो डेसिमल टू नाइन पर रेकरिंग है, तो ये हमारे चार ऑप्शन में से कौन सही हो सकता है, ए या बी या सी या डी। तो इसको हम लोग कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इसको सॉल्यूशन कैसे कर सकते हैं। जीरो डेसिमल टू नाइन पर रेकरिंग का मतलब क्या होता है, सबसे पहले समझना है। तो जीरो डेसिमल टू नाइन पर रेकरिंग का मतलब है कि बार बार टू नाइन रिपीट हो रहा है, टू नाइन रिपीट हो रहा है, टू नाइन ऐसे ऐसे रिपीट। इसी को जो ये दशमलव प्रसार जो बढ़ते गया है, बार बार रिपीट हो रहा है, इसी को शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है जीरो डेसिमल टू नाइन पर रेकरिंग। और ये अशांत आवर्ती दशमलव है। जब रेकरिंग पढ़ने का मतलब है कि ये रिपीट हो रहा है, और जब भी कोई अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार हमेशा एक परिमेय संख्या को प्रदर्शित करता है, एक परिमेय संख्या को बताता है, तो हमको इसी को सॉल्यूशन करके हल करके हम चारों सही ऑप्शन में से कौन सा सही ऑप्शन हो सकता है, तो इसको हम लोग कैसे हल करेंगे। जीरो डेसिमल टू नाइन पर रेकरिंग यदि रहे तो हम लोग क्या करेंगे, पूरी संख्या को ले लेंगे, ये पूरी संख्या को ले लेंगे जीरो डेसिमल टू नाइन, पूरी संख्या डेसिमल को हटा देना है, जीरो टू नाइन ज़ीरो टू नाइन माइनस, और जिस पर रेकरिंग नहीं है उसको हम इसको सब्ट्रैक्शन कर देंगे, यानी जीरो को माइनस कर देंगे। एक अंक पर रेकरिंग है तो हर के रूप में एक नाइन, और दो अंक पर अगर रेकरिंग है तो हम दो नाइन लिख देंगे हर के रूप में, यानी हर नाइन्टी नाइन हो गया। अब तो ये टू नाइन के बगल में यानी बाएं पक्ष में जीरो तो इसका कोई वैल्यू नहीं, तो हम लोग सीधे ट्वेंटी नाइन लिखेंगे और ट्वेंटी नाइन में जीरो घटा देंगे तो ट्वेंटी नाइन बटे नाइन्टी नाइन, यानी हमारा उनतीस बटे निन्यानवे ये मेरा सॉल्यूशन करके आया। तो ऑप्शन देखेंगे कि उनतीस बटे निन्यानवे किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए है या बी या है सी, यानी मेरा ऑप्शन डी आ रहा है, तो इसका मतलब है कि मेरा ऑप्शन डी सही आंसर आया। इस टाइप का भी क्वेश्चन अगर आए तो इस इसी तरह से हम लोग बनाएंगे, या अगर हम दूसरे तरीका से अगर इसको बनाना चाहेंगे तो जीरो डेसिमल टू नाइन पर यदि रेकरिंग है तो हम लोग इसको क्या करेंगे कि जो डेसिमल का जो ये बाएं पार्ट में है, डेसिमल का जो लेफ्ट पार्ट होता है उसको हम लोग लिखेंगे, उसका प्लस करके लिखेंगे, और जिन जिन अंकों पर रेकरिंग है उसको हम लोग लिखेंगे, और हर के रूप में जितने अंक पर रेकरिंग है उतना नाइन हम लिखेंगे। अब इसी सॉल्यूशन कर देंगे, भिन्न का जोड़ के रूप में कर देंगे। नाइन्टी नाइन को हम लोग जीरो से गुना करेंगे तो जीरो और प्लस ट्वेंटी नाइन को जोड़ेंगे, यानी हल करके हमारा twenty nine by ninety nine ही आता है ऑप्शन, यानी ऑप्शन मेरा करेक्ट डी होगा। अब छः नंबर का सवाल है one minus sine square sixty degree, तो इसको भी हम लोग दो दो तरीके से हल कर सकते हैं। पहला तरीका क्या है कि मेरा ऑप्शन में क्या हो सकता है one minus sine square degree. पहला तो यह है कि हम लोग one minus sine sixty degree का मान अगर हम लोग निकालते हैं कि साइन सिक्सटी डिग्री का मान वैल्यू क्या होता है, तो साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू जो होता है वो रूट थ्री बाई टू होता है, और इस पर स्क्वायर करके हम लोग लिखेंगे और इसको हल करेंगे तो वन माइनस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और दो का स्क्वायर फोर, और आगे हम लोग क्या करेंगे, इसको भिन्न का घटाव करेंगे, चार गुना करेंगे एक में चार, चार घटाओ तीन, और हम घटा के कितना वन बाय फोर लाएंगे। तो एक तरह से वन बाय फोर ऑप्शन में है, है कि नहीं, इसमें ऑप्शन छः में ए में ऑप्शन एक है, बी में एक बटे दो है, और सी में यहाँ हम लोग देखते हैं कि एक बटे चार है और यहाँ डी में जीरो है। तो हम लोग कितना लाए हैं सो इसको हल करके एक बटे चार, तो एक बटे चार ये सी ऑप्शन है एक बटे चार, तो ये सही हो सकता है। और आप लोग दूसरा अगर हम तरीका से अगर आप इसको हल करना चाहते हैं one minus sine square sixty degree को, तो one minus sine square sixty degree को अगर हल करेंगे तो हम लोग पढ़े हैं कि one minus sine square theta बराबर क्या होता है कोस स्क्वायर थीटा। तो one minus sine square sixty degree को हम बदल सकते हैं कोस स्क्वायर सिक्सटी डिग्री में। अब कॉस सिक्सटी का वैल्यू यहाँ बैठाएंगे तो कॉस सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है तो वन बाई टू, वन बाई टू का होल स्क्वायर कर देंगे तो वन का स्क्वायर वन और दो दूनी चार, यानी एक बटे चार। इस तरह से भी हम लोग हल करेंगे। तो ये एक बटे चार ऑप्शन कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अब हम लोग सात नंबर की ओर चलते हैं। सात नंबर में मेरा सवाल है कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार शांत है। तो शांत और अशांत दशमलव प्रसार जो होता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, तो शांत दशमलव को हम तभी पता लगा सकते हैं यदि कोई भी फ्रैक्शन नंबर कोई अगर पी बटा क्यू के फॉर्म में रहता है तो क्यू का यदि प्राइम फैक्टर अगर टू पर पावर एम और पाँच पर पावर एन का फॉर्म में अगर रहता है तभी हम लोग जानते हैं कि उसका दशमलव प्रसार शांत होता है और टर्मिनेटिंग होता है। तो देखते हैं कि सात बटे चालीस है यहाँ, अगर हम इसका ये हर का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन अगर करते हैं, अभाज्य गुणन खंडन करते हैं, तो ये बिल्कुल दो पर पावर थ्री और दो पर पावर थ्री और इंटू फाइव के रूप में आएगा। यानी तो इसमें कहता है कौन सा दशमलव प्रसार शांत है, तो इसको हम चालीस को अगर प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं चालीस का, तो आप देख सकते हैं बीस दूनी चालीस, दो दहे बीस, दो पचे दस, यानी टू जो है थ्री टाइम्स और फाइव वन टाइम, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं दो पर पावर तीन गुना पाँच पर पावर एक। तभी हम तुरंत बताए थे कि जब भी कोई परिमेय संख्या पी बटा क्यू के फॉर्म में अगर रहे और क्यू का यदि प्राइम फैक्टराइजेशन अगर टू पर पावर एम और पाँच पर पावर एन के रूप में अगर आता है तो उसका डेसिमल जो एक्सपेंशन होता है दशमलव प्रसार, वह हमेशा टर्मिनेटिंग होता है, हमेशा शांत होता है। तो इस ऑप्शन में हम जरा देखते हैं कि सात बटे चालीस के अलावा बाकी कोई और भी शांत तो नहीं हो सकता, क्योंकि खुद यही शांत दशमलव के रूप में आ रहा है। बाकी सारा जो ऑप्शन है इकतीस बटे एक सौ इक्कीस, इसका भी जो है प्राइम फैक्टराइजेशन टू पर पावर एम और पाँच पर पावर एम एन के रूप में नहीं आ सकता है। इसका भी जो डिनोमिनेटर है, जो इसका हर है, ये इक्कीस जो लिखा हुआ है, इसको जो प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो टू पर पावर एम और पाँच पर पावर एन के रूप में नहीं आएगा, ये भी टर्मिनेटिंग टर्मिनेटिंग डेसिमल नहीं होगा, शांत दशमलव नहीं होगा। इसका भी अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो ये भी टू पर पावर एम और पाँच पर पावर एन के फॉर्म में नहीं आएगा, ये भी नहीं होगा। तो एक ऑप्शन जो है, ए जो ऑप्शन है, इसका डिनोमिनेटर करने, इसका डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टराइजेशन करने के बाद और अभाज्य गुणनखंड करने के बाद ये टू पर पावर एम और पाँच पर पावर एन के फॉर्म में आ रहा है। इसलिए यदि हम हर से अगर सात में विभाजित करेंगे या भाग देंगे तो इसका दशमलव जो है वह शांत होगा और दशमलव के बाद कुछ एक अंक या दो अंक या तीन अंक के बाद जाकर पूरी तरह से वह विभाजित हो जाएगा, यानी शांत। यानी ऑप्शन नंबर जो है सेवन का जो है ए सही होगा कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार शांत है, तो सात बटे चालीस का। हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आठ नंबर में है, जस्ट अभी इसके पहले हम लोग शांत पढ़े थे, आ गया अशांत। निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार अशांत है? यानी चार ऑप्शन दिया हुआ है, पाँच बटे आठ, छः बटे पंद्रह और उन्नीस बटे पाँच सौ बारह और इकतीस बटे तीन सौ तैंतालीस। ये चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन ऐसा है जो कि शांत है और एक जो है वह अशांत है। यानी तीन ऐसा है कि अभी शांत के लिए हम लोग पढ़े थे कि शांत दशमलव वही हो सकता है जिस, जिसका जो है हर का जो है प्राइम फैक्टराइजेशन दो पर पावर एम और पच पर पावर एन का रूप में होगा। तो ये आठ को यदि हम खंड करेंगे प्राइम फैक्टराइजेशन तो दो पर पावर थ्री इंटू पच फाइव पर पावर जीरो हम लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि अगर हम इसको लिखते हैं पंद्रह को तो प्राइम फैक्टराइजेशन का करते हैं तो थ्री इंटू फाइव और थ्री इंटू फाइव और थ्री से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो इसका टू टाइम्स में टू टाइम्स कट जाएगा। तो अब हर के रूप में क्या आ गया फाइव, तो हर के रूप में फाइव आ गया, लेकिन हम लिख सकते हैं कि पच पर पावर एक इंटू टू पर पावर जीरो, ये भी हर के रूप, हर का जो फॉर्म है पच पर पावर एन, पच पर पावर एन और टू, टू पर पावर एम के फॉर्म में है, तो इसका दशमलव प्रसार शांत होगा, इसका भी शांत हो गया। अब इसका देखते हैं कि सी नंबर जो होता है, सी नंबर को अगर हम 512 अगर है तो 512 यदि हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो दो दूनी चार, एक दो पच्चे दस और दो छक बारह, दुक्का दो, दो दूनी चार, दो अठी सोलह, दो छक बारह, दो चौके आठ, बत्तीस दूनी चौंसठ, दो सोलह दूना बत्तीस, आठ दूना सोलह, दो चौके आठ, दो दूनी चार। ये तो केवल टू टू ही प्राइम फैक्टराइजेशन में आ रहा है, तो इसका मतलब है कहीं एक कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी हम लोग जो प्राइम फैक्टराइजेशन किए हैं कि 512 का कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी इसका जो प्राइम फैक्टराइजेशन आ रहा है ये भी दो पर पावर, पावर एम और पच पर पावर एन के फॉर्म में आ रहा है, यानी ये भी शांत दशमलव हो गया, ये भी शांत हो गया, ये भी शांत हो गया। अब बचा कौन? बचा तो लास्ट में यही, यही है अशांत दशमलव प्रसार में आएगा जिसका हर जो है दो पर पावर एम और पच पर पावर एन के रूप का नहीं आएगा। आप इसका प्राइम फैक्टराइजेशन और अभाज्य गुणन खंडन करके आप देखें, कभी दो पर पावर पाँच और पच पर पावर एन के फॉर्म में नहीं आएगा और यह अशांत दशमलव प्रसार को प्रदर्शित करेगा। चलिए अगला सवाल की ओर चलते हैं हम। आठ हो गया, नौ नंबर की ओर चलते हैं कि नौ नंबर में है चार सौ के अभाज्य गुणनखंड में पाँच का घातांक क्या होगा। तो ऐसे सवाल में हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि चार सौ का जो है हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे अभाज्य गुणनखंड खंडन करेंगे कि आखिर इसमें पाँच का घातांक हम लोग कैसे पता लगाएंगे। दो दो से लगाएंगे, दो सौ दूनी चार सौ, एक सौ दूनी दो सौ, पचास दूनी सौ, पच्चीस दूनी पचास, पच पचे पच्चीस। यानी हम लोग चार सौ को लिखे हैं, लिखेंगे एक दो तीन चार, तो दो पर पावर चार आई इंटू फाइव पर पावर टू। तो हमारा प्रश्न में पूछ रहा है कि चार सौ के अभाज्य गुणनखंड में पाँच का घातांक क्या होगा। तो इसका मतलब पाँच का घातांक क्या है, यहाँ पाँच पर पावर कितना है दो, तो इस, इसका आंसर क्या होगा दो। नाइन नंबर जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन, सही ऑप्शन ए होगा जो करेक्ट होगा, जो पाँच का घातांक दो है। अब हम दसवें सवाल की ओर चलते हैं। अब देखते हैं कि दसवां सवाल क्या है। दसवां सवाल आपका है कि यदि 130 बराबर 15 गुना आठ जोड़ दस तथा मोसो एक सौ तीस कोमा पंद्रह बराबर मोसो एक्स कोमा वाई, तो एक्स वाई क्या होगा। तो कहने का मकसद है कि ये प्रश्न तो दिया हुआ है, ये दोनों संख्याओं का जो मोसो है, इस संख्याओं का जो दो मोसो होगा, यहाँ पर जो दो संख्याएं होगी उसका भी मोसो इसके बराबर होगा। तो सबसे पहले ही दोनों का हम महत्व हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्यों ना निकाल लें, इसका महत्तम समापवर्तक क्यों नहीं निकाल लें। तो 130 और 15 का यदि हम मोसो एच सी एफ निकालेंगे तो इससे हमको छोटा नंबर, छोटी संख्या से हमको बड़ी संख्या में भाग देना पड़ेगा। का है कि हम लोग इसको इस टाइप से हम निकाल सकते हैं कि 130 और 15 का मोसो हम लोग कैसे निकालते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, 130 में जो ए बराबर बी क्यू प्लस आर के जो फॉर्म में हम लोग से, से एच सी एफ निकालते हैं, उसी तरह से हम लोग तुरंत निकाल लेंगे। 130 में यदि हम 15 से भाग देते हैं तो इसका कोशिएंट आठ आएगा, पंद्रह अट्ठी बीस से, और रिमाइंडर कितना आएगा, टेन आएगा। अगर हम सेकेंड स्टेप में चलते हैं तो सेकेंड स्टेप में चलते हैं तो पंद्रह आएगा और पंद्रह में हम भागा दे देंगे दस से, तो वन टाइम रिमाइंडर कितना हो गया फाइव। और उसके बाद हम यदि टेन में अगर फाइव से हम डिवाइड करेंगे तो टू टाइम्स कटेगा, रिमाइंडर आ गया जीरो। तो एच सी एफ मेरा क्या होता है फाइव। जब यहाँ पर एच सी एफ मेरा फाइव हो गया, ये दोनों का एच सी एफ जब फाइव हो गया तो ऐसे चार ऑप्शन दिया हुआ है, किस ऑप्शन का, किस ऑप्शन का जो है एच सी एफ पाँच होगा। तो अब हमको निकालने से पहले सीधे क्या करेंगे, जब इसका एच सी एफ फाइव आया तो इसका एक शॉर्ट तरीका है कि एक इस एच सी एफ से जो चार ऑप्शन में है, चारों ऑप्शन में यदि हम भाग देते हैं, जो दो, दोनों नंबर को विभाजित कर देता है, दोनों नंबर को काट देता है फाइव से, तो फाइव से देखते हैं इस नंबर, ये नंबर को काट सकता है लेकिन ये नंबर को नहीं काट सकता है। फाइव से इस नंबर, ये नंबर कट सकता है लेकिन ये नंबर नहीं कट सकता है। फाइव से ये नंबर कट सकता है लेकिन ये नंबर नहीं कट सकता है। लेकिन फाइव से मेरा फिफ्टीन और टेन दोनों विभाजित होता है, इसलिए यह सॉल्यूशन बताता है कि इसका जो मोसो आएगा और इसका भी मोसो जो आएगा वो दोनों आपस में बराबर होगा। इसका भी पाँच मोसो हो रहा है तो इसका भी पाँच मोसो होना चाहिए। तो ये ऑप्शन सही है ए नंबर, क्योंकि ये दोनों का अगर हम एच सी एफ निकालेंगे तो फाइव होगा, और जबकि एक सौ तीस और पंद्रह का मोसो फाइव आया, तो इसका मोसो और यहाँ जो संख्या दोनों होगी इसका मोसो एक दूसरे के बराबर होना चाहिए। तो कौन होना चाहिए, इसका मतलब सही आंसर मेरा क्या होना चाहिए, ऑप्शन ए सही, यानी यहाँ पर पंद्रह और दस होना चाहिए। चलिए हम लोग ग्यारह नंबर, ग्यारहवां नंबर सवाल चलते हैं।